VK News, राष्ट्र के नाम।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं VK News, मैं हूं आपके साथ अमल। और इस वक्त की सबसे बड़ी जानकारी हम आपको बता रहे हैं, जहां पर पाकिस्तान एंटी टेरर कोर्ट ने हाफिज सईद के ऊपर शिकंजा कसा है। हाफिज सईद को यहां पर 31 साल की सजा मुकर्रर की गई है। इस वक्त की सबसे बड़ी जानकारी जो कि हम आपको इस वक्त VK News पर बता रहे हैं, जहां पर 31 साल की सजा उस हाफिज सईद को मुकर्रर की गई है जिसके ऊपर दाग है, जिसके सर पर दाग है मुंबई में हुए 26/11 के हमले का। और 26/11 में जिस तरह से एक लोगों की यहां पर मौत हो गई थी और उसके बाद कई लोग जो थे वो गंभीर रूप से जख्मी हो गए थे। भारत सरकार का रुख उसके ऊपर सीधे तौर पर साफ रहा है। आतंकवाद के ऊपर जीरो टॉलरेंस की नीति भारत सरकार हमेशा से लगाते हुए आया है, लेकिन यहां पर पाकिस्तान की तरफ से, क्योंकि हमेशा से यह कहा जाता था कि पाकिस्तान आतंक का पनाहगार देश है, लेकिन पाकिस्तान एंटी टेरर कोर्ट की तरफ से हाफिज सईद के खिलाफ शिकंजा कसते हुए इकतीस साल की सजा उसको सुनाई गई है। हालांकि ये मुंबई के हुए आतंकवादी हमले के ऊपर ये सजा नहीं सुनाई गई है, ये उसके पुराने टेरर रिकॉर्ड को लेकर ये सजा जो है वो उसको मुकर्रर की गई है। आपको हमने पहले भी बताया था कि हाफिज सईद किस तरह से पाकिस्तान के अंदर आतंकी स्कूल चलाता है, जो बच्चे हैं जो कि मदरसों में पढ़ते हैं, जो कि अन्य संस्थानों से जुड़े हुए हैं, उन बच्चों को बरगलाता है, इस्लाम के नाम पर भड़काता है और उसके बाद इस्लाम के नाम पर उन बच्चों से आतंकवादी हमले करवाता है। और यही एक नीति रही है जिसके तहत वो अन्य देशों के अंदर अपना एजेंडा चलाता है और जो एजेंडा नहीं मानते उन देश में अन्य मासूम नागरिकों के ऊपर हमले करवाता है, उनसे उनको जान से मारने की कार्रवाई करवाता है। लेकिन अब इसके ऊपर सीधे तौर पर यहां पर शिकंजा कसा गया है। आपको बता दें कि साल 2020 में भी इसके ऊपर शिकंजा कसा गया था, 11 साल की सजा इसको मुकर्रर की गई थी। लेकिन अब जो बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है वो यही कि अब इकतीस साल की उसके ऊपर सजा उसको सुनाई गई है और सजा सुनाने के बाद से ही लगातार जितने भी आतंक के पनाहगार हैं और आतंकी संगठनों से जुड़े हुए लोग हैं उनके पसीने छूट गए हैं, वो थरथर कांप रहे हैं, क्योंकि अब भारत तो इस मुद्दे के ऊपर चल ही रहा था। भारत का हमेशा से कहना रहा है कि आतंक के ऊपर जीरो टॉलरेंस की नीति चलेगी, लेकिन पाकिस्तान के एंटी टेरर कोर्ट के इस फैसले के आने के बाद वो आतंकवादी संगठन जो लगातार पाकिस्तान से जुड़े हुए थे, जिनका पाकिस्तान से तार माना जा रहा था, वो पाकिस्तानी आतंकवादी संगठन भी अब पूरी तरह से चौंक चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान की एंटी टेरर कोर्ट ने हाफिज सईद के ऊपर एक बड़ा फैसला सुना दिया है और इकतीस साल की सजा उसे मुकर्रर की है। इस खबर में फिलहाल के लिए मेरे साथ बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए VK News. नमस्कार।